आज मैं बना रही हूँ रमज़ान में सबसे बनने वाला स्पेशल रेसिपी सिमैया या sheer Khurma. हर किसी को सिमैया इतना पसंद आता है और खाने में भी बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। एक पैन में मैं दो लीटर दूध ले ले रही हूँ। दूध को पहले ही गाढ़ा कर लेना है। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रख के दूध को होने देना है और बीच बीच में ही चलाते रहना है। सिमैया बनाने का टाइम कोशिश कीजिएगा एक भारी बर्तन लेने का, नहीं तो दूध नीचे लग सकता है। दूध में उबाल आ चुका है, अब इसको धीमे आंच में गाढ़ा कर लेना है, बीच बीच में चलाते रहना है। फ्रेंड्स, अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए और आगे बढ़ने के लिए, और रेसिपी रिलेटेड कोई भी बात हो तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। दूध को बॉयल करके काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। इस टाइम में मैं ड्राई फ्रूट दूध में ऐड करूँगी। इसके लिए पैन में मैं घी ले ले रही हूँ। घी गर्म होने से ही मैं सारा ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा रोस्ट कर लूँगी। सभी ड्राई फ्रूट्स को मैं पहले से ही चॉप कर लिया था। आप पसंद का अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो। पहले ही मैं पैन में काजू, आलमंड और अखरोट को हल्का सा रोस्ट कर लूँगी। इसके बाद मैं डाल रही हूँ पिस्ता और किशमिश। इस टाइम गैस का फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे, नहीं तो ड्राई फ्रूट्स जल सकता है। सभी ड्राई फ्रूट्स को अभी गर्म दूध में डाल देंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स को दूध के साथ मिक्स कर देंगे और इसको होने देंगे। दूध को जितना गाढ़ा करेंगे टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। बीच बीच में चलाते रहना है। दूध ऑलमोस्ट गाढ़ा हो चुका है। अभी मैं और तीन से चार मिनट के लिए इसको होने दूंगी। चार मिनट बाद मैं आपको दिखा दे रही हूँ। देखिए दूध ऑलमोस्ट गाढ़ा हो चुका है। अभी चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। दूध को साइड में रख देते हैं। अभी एक पैन में मैं बचा हुआ घी को ले ले रही हूँ। टोटल मैं हाफ कप घी यूज़ किया हूँ। घी गर्म होने से मैं डाल दे रही हूँ sewai को। लगभग डेढ़ सौ ग्राम sewai है। दो लीटर दूध के लिए मैं डेढ़ सौ ग्राम sewai यूज़ कर रही हूँ। अगर आप थोड़ा पतला बनाना चाहते हो तो एक सौ ग्राम sewai काफ़ी है। sewai ऑलमोस्ट घी में फ्राई हो चुका है। अभी मैं इसको दूध में डाल दूंगी। इस टाइम गैस का फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और सभी को मिक्स कर लेंगे। sewai को एकदम लास्ट में ही दूध में डालिए, ये बहुत हल्का होता है और दूध तुरंत एब्जॉर्ब कर लेता है। अभी मैं डाल रही हूँ चीनी। मीठा आप आपका पसंद का अनुसार डालिए। अभी सभी को चलाते रहेंगे। दो मिनट के लिए बस होने देंगे इसको। इसके बाद गैस का फ्लेम को बंद करके इसको ढक के रख देंगे।
बन के एकदम रेडी हो चुका है। देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है। रमज़ान स्पेशल रेसिपी सेवइयाँ बन के एकदम रेडी है। मैं एक सर्विंग बोल में ले लिया हूँ। ऊपर से थोड़ा पिस्ता का पाउडर से गार्निश कर रही हूँ। घर में इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, खुद भी खाइए और सभी को खिलाइए।